साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Sir Francis Bacon से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण MCQs क्वेश्चंस को, जो कि उनकी बायोग्राफी और उनका एक वर्क जो कि हमारे एलटी ग्रेड के सिलेबस में लगा हुआ है ऑफ स्टडीज से रिलेटेड होंगे। और ये MCQs टोटल कितने होंगे, एक से लेकर के चालीस तक होंगे। किस एक से लेकर के चालीस तक। ए, तो चलो हम लोग शुरुआत करते हैं, क्योंकि कम से कम समय में हमको ये MCQ समाप्त करना है। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा कौन सा है कि when was कब Francis Bacon born, Francis Bacon का जन्म कब हुआ? तो 22 जनवरी 1561 को। कब हुआ? 22 जनवरी 1561 को। ए वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। अच्छा, प्लेस ऑफ बर्थ इनका क्या था? तो दी स्ट्रैंड लंदन इंग्लैंड नाम लोगे, क्या बताओगे? स्ट्रैंड लंदन इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ था। और नेक्स्ट अगर इनकी मृत्यु की बात करें तो 9 अप्रैल 1626 को लगभग पैंसठ वर्ष की अवस्था में इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। और मृत्यु के बाद आ, जो आ, प्लेस ऑफ डेथ था इनका Highgate Middlesex England London में ही इनकी क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी। और तब इनको दफनाया गया था। एक चर्च थी जिसका नाम था सेंट माइकल्स चर्च या से, सेंट एल्वास करके, ठीक है। और इनकी पत्नी का नाम तो आपको पता ही होगा, एलिस बरहम। और 1604 में इनसे इनकी शादी हुई थी बार्नहम से, एलिस बार्नहम से। और इनकी माता का नाम लेडी एनी बेकन और इनके पिता का नाम सर निकोलस बेकन। और इनकी जो शिक्षा हुई थी वो ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज से हुई थी, जहां से इन्होंने कोई डिग्री नहीं ली, ठीक है। इसके बाद लॉ की डिग्री इन्होंने ली थी ग्रेज इन से। कॉल टू बार कब कहलाए थे? पंद्रह सौ बयासी में। चलो आगे हम लोग डिस्कस करते जाएंगे, कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। वैसे तो एलटी ग्रेड में बायोग्राफी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, लेकिन फिर भी उनके बारे में आपको बेसिक पता होना चाहिए। एलटी ग्रेड में हमको ज़्यादातर ध्यान देना है किस पर, वर्क पर। शुरुआत करते हैं अगला। उन्होंने कहा वेयर वाज कहाँ Francis Bacon born, Francis Bacon का जन्म हुआ कहाँ था? तो लंदन, यानी कि बी। इसके बाद इन्होंने फ्रांसिस बेकन ने लॉ की डिग्री कहाँ से ली थी? तो कहाँ से ली थी? ग्रेज इन से, यानी कि डी ऑप्शन हमारा सही होगा। और अगला क्वेश्चन हमारा है कि which constituency did Francis Bacon represent in parliament in 1586 to 1588, यानी कि 1586 से 1588 के बीच में कौन से कॉन्स्टिट्यूंसी से बेकन जो हैं वो पार्लियामेंट का यानी कि सांसदी का इलेक्शन जीते थे? तो टोंटन से, यानी कि सी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि when did, uh, Francis Bacon publish Advancement of Learning. Uh, Francis Bacon का एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग कब पब्लिश हुआ था? तो ये कब पब्लिश हुआ था आपको बताना है, 1605 में। कब पब्लिश हुआ था? 1605 में, ठीक है, ध्यान बनाए रखना। अगला है हमारा विच बुक, कौन सी book of Francis Bacon was published in 1609। 1609 में फ्रांसिस बेकन की कौन सी बुक पब्लिश हुई थी? तो डी वाली, यानी कि डी स्पेंटिसिया वेटरम। इसमें जो नोवम ऑर्गेनम है ये इनकी 1620 में आई थी। कब आई थी? 1620 में। ये भी इनकी इम्पोर्टेंट है तो इसको भी ध्यान बनाए रखना। 1609 में कौन सी आई थी? डी स्पेंटेंशिया वेटरम। और अगला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे 7 नंबर पे, when was Francis Bacon Lord Chancellor of England. Francis Bacon को लॉर्ड चांसलर ऑफ इंग्लैंड कब बनाया गया था? तो बी वाला ऑप्शन सही होगा, 1618 से लेकर के 1621 के बीच में इनको Sir Francis Bacon को लॉर्ड चांसलर ऑफ इंग्लैंड बनाया गया। अगला क्वेश्चन, हाउ मच फाइन, इनको कितना फाइन देना पड़ा फ्रांसिस बेकन को, हैड टू पे चुकाना पड़ा। Okay, when he was found guilty of corruption, जब इन पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया गया था तब। तो बी ऑप्शन सही होगा, चालीस हज़ार डॉलर का इनको जो है पे करना पड़ा था, इतना इनके लिए फाइन लगा था। और अगला question, when did Francis Bacon die. Francis Bacon का जन्म कब होता है? तो कब होता है इनका जन्म? 9 अप्रैल 1626 को, यानी कि बी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा, 9 अप्रैल 1626। लगभग 65 वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो जाती है हाईगेट मिडलसेक्स इंग्लैंड में, ठीक है। इनको माइकल, अ, चर्च में दफनाया जाता है, या कह सकते हो सेंट एल्वांस भी कहीं दे रखा होगा। इनकी पत्नी का नाम सेंट एलिस बर्नम था। 1604 में इनकी शादी हुई। इनकी माता का नाम एनी बेकन, पिता का नाम निकोलस बेकन। शिक्षा ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज से हुई थी और लॉ की डिग्री इन्होंने ग्रेज इन से ली थी, ठीक है। जन्म इनका 22 जनवरी उन्नीस सौ, सॉरी हमें बार बार 1900 निकल जाता है भैया, 1561 द स्ट्रैंड लंदन इंग्लैंड में हुआ था। तो सारी चीज़ें तो मैंने बता दी आपको। अब एक चीज़ और देख लो, where did Sir Francis Bacon, इनका जन्म, अ, डाई, इनकी यानी कि मृत्यु भी कहाँ हुई थी? लंदन में हुई थी, ये कह सकते हो हाई गेट मिडल सेक्स लंदन, ठीक है।
चलो एक बार फास्ट रिवीजन कर दो। When was Sir Francis Bacon born? Sir Francis Bacon का जन्म कहाँ हुआ? 22 जनवरी 1561 को। Where was Sir Francis Bacon born? कहाँ कब हुआ? 22 जनवरी 1561 को। कहाँ हुआ? लंदन में हुआ। और इसके बाद where did Sir Francis Bacon study law? तो ग्रेज इन हो जाएगा। Which constituency did Sir Francis Bacon represent in parliament in 1586 to 15? तो टुंटन हो जाएगा। और अगला question, when did Francis Bacon published Advancement of Learning? तो 1605। Which book of Francis Bacon was published in 1609? De Scientia Veterum. और when was Sir Francis Bacon Lord Chancellor of England? तो 1618 से लेकर के 1621 तक। How much fine Sir Francis Bacon had to pay when he was found guilty? तो 40,000 pound. When did Sir Francis Bacon die? तो 9 अप्रैल 1626। और where did Sir Francis die? तो लंदन। ये तो था शॉर्ट रिवीजन। अब मैंने क्या बताया, ये तो इनकी बायोग्राफी से रिलेटेड कुछ हमने MCQs दिए थे। अब इनका इंपॉर्टेंट वर्क ऑफ स्टडीज से रिलेटेड इनके कुछ इंपॉर्टेंट MCQs होंगे जो कि 1 से लेकर के 30 तक होंगे। इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, तो चलो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। और आज की वीडियो में हमारा जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे वो 1 से लेकर के 30 होंगे दोस्तों। तो चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है अकॉर्डिंग टू बेकन, बेकन के अनुसार the chief use of study is क्या है? Ability, delight and ornament, all of the above, यानी कि डी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। ये हमारा रैपिड रिवीजन है, अगर आपने इनके बारे में पढ़ रखा होगा तो सारा चीज़ समझ आएगी, नहीं पढ़ रखा होगा तो कुछ भी क्लियर नहीं होगा, ठीक है। तो चलो शुरुआत नेक्स्ट। अगला क्वेश्चन हमारा है to whom to Bacon to spend too much time in studies is क्या बना देता है? स्लॉथ, यानी कि डी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा है for abilities which are natural is like natural plants that need क्या होगा? ओके, प्रूनिंग बाय स्टडी। अगला अकॉर्डिंग टू बेकन, बेकन के अनुसार हु कंडेम्न स्टडीज, तो क्राफ्टी मैन कंडेम्न स्टडीज। अगला मेक अ फुल मैन, तो reading a make a full man क्या भरा जाएगा यहाँ पर? रीडिंग भरा जाएगा। और next history makes man wise, poet, witty, mathematics, subtle and natural philosophy क्या बनाती है? डीप बनाती है, तो बी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। अगला question the exercise Bowling, bowling is good for किसके लिए? स्टोन के लिए, यानी कि किडनी के लिए अच्छी होती है। Stones and reins, reins means kidney. अगला, a man who studies a lot is temperament, temperamentally क्या बनाता है? लेजी बना देता है व्यक्ति को। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन हमारा सही होगा। स्टडीज डेवलप, स्टडीज डेवलप करता है दी मैंस नेचुरल एबिलिटी को। किसको? नेचुरल एबिलिटी को डेवलप करता है। अगला question, different kind of books have different effects upon the reader. तो ए वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। Experience is essential to add to the value of studies. अगला क्वेश्चन नंबर बारह, the study of logic and rhetoric development a man's क्या कराता है? डिबेटिंग पावर, यानी कि सी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। Planning and management of affairs are expected only from persons तो who reads a lot. Next, some books are to be test. तीन तरीके की बुक्स को डिस्क्राइब किया है थ्री कैटेगरी में। बेकन ने, Sir Francis Bacon ने अपनी बुक्स को डिवाइड किया है। तो वो थ्री कैटेगरीज क्या है हमारी, उनमें से कुछ बुक्स को उन्होंने टेस्टेड बताया है, अदर को swallowed and some few to be chewed and digested. क्या आएगा? सी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। One should not read books merely to contradict others but to, तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा? ये वाला ऑप्शन, डी वाला नहीं, not D, सी वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। सी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। ओके, कौन सा? जज the value of a material book contains. Next, simple man admire studies, जबकि वाइज मैन क्या करता है? यूज देम, उसका प्रयोग करता है। Bacon's style is known for, Bacon का स्टाइल किसके लिए जाने जाते हैं? बेकन अफोरिज्म के लिए जाने जाते हैं। ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि हमारे एलटी के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अकॉर्डिंग टू बेकन, बेकन के अनुसार what makes an exact man, तो राइटिंग, यानी कि डी वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। 19 नंबर पे Bacon suggest that if a man bit be wandering let him study, किसको स्टडी करना चाहिए? मैथमेटिक को से स्टडी करना चाहिए। अकॉर्डिंग टू बेकन, बेकन के अनुसार what makes man wise, कौन सी चीज़ें आदमी को वाइज बनाती हैं? तो ऑनेस्टी, सॉरी not honesty, क्या हिस्ट्री, यानी कि डी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। अगला, अकॉर्डिंग टू बेकन, बेकन के अनुसार gentle walking is good for stomach, gentle mark walking is good for किसके लिए? स्टोमक के लिए अच्छी होती है। According to Bacon philosophy makes man क्या बनाती है? ग्रेव, यानी कि सीरियस बनाती है।
Bacon suggest, Bacon suggest करते हैं that the general counsel come best from those that are learned, यानी कि सी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। 24 नंबर पे to use study too much for ornament is, कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये वाला अफेक्टेशन। टू बेकन, बेकन के लिए one must read to wait and consider, यानी कि ये वाला ऑप्शन सही होगा। अवेंट स्टूडिया इन मोर्स मीन्स, इसका मतलब क्या है? Studies pass into character, most important है, इसे तैयार करके समझ के जाना। अवेंट स्टूडी स्टूडिया इन मोर्स मीन्स क्या होता है? Studies pass into character. Of studies is the first essay out of 10 essay published in 1597, यानी कि 1597। Histories makes man wise, poets witty, mathematics subtle, natural philosophy deep, moral क्या करता है? ग्रेव। ऑफ स्टडीज, ये सब लाइनें कहाँ से ली गई हैं? ऑफ स्टडीज से ली गई हैं। अगला, so every defect of mind may have a special receipt, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये कहाँ से ली गई है? ये भी लाइन हमारी ऑफ स्टडीज से ली गई है। और आज की वीडियो का last question, what do logic and rhetoric makes man तो एबल टू कंटेंट। आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद जय भारत।